12 रिब्य लवल की आमद आमद है के महकमा इंस्तार तजावजात सेल की जानिब से शेहर के मुखतलिफ इलाकों में तेजावजात के खिलाफ आपरेशन में भी तेजी आ गई डिस्ट्रिक सेंटर में एंटी इंक्रोच्मेंट टीम ने कारवाई करते हुए फुटपाथ पड़े ठेले पतारे और दीगर सामाद जब्त कर लिया गया मजीद अफसिलात इस रिपोर्ट में 12 रब्य अवल की आमज से कबल एंटी इंक्रोच्मेंट सेल की कराची में तजावजात के खिलाफ कारवाईयों में तेजी आ गई सीनियर डिरेक्टर लेंट एंटी इंक्रोच्मेंट बशीर सिद्धिकी की जेरे निगराने डिस्ट्रिक्ट सेंटरल के इलाके नाजबाबाद के मुक्तलिफ मकामत पर तजावजात के खिलाफ कारवाई की गई कारवाई के दुरान फुट पाथ पर रखे टिये पतारे, खाने पीने के स्टॉल्स, टेबिल कुर्सिया और दीगर समान जब्त कर लिया गया डिस्ट्रिक्ट सेंटरल में तजावजात के खिलाफ आपरेशन में डिप्टि डिरेक्टर एंटिन क्रोश्मेंट टारिख गान की टिमने हिस्सा लिया जबके आपरेशन के दुरान असिस्टेंट कमिशनर और इलाका पुलिस भी मوجود थी सीनिय डिरेक्टर लेंट एंटिन क्रोच्वंट बशीर सिद्धे की का कहना है कि रब्यूल अवल में बड़ी तादाद में रेलिया और जलूस निकाले जाते हैं किसी कीमत पर तजाविजात के बाइस चेहरियों को मुश्किला नहीं होने देंगे सीनिय डिरेक्टर लेंट एंटिन क्रोच्वंट ने मसीद कहा कि शेहर से तजाविजात के खातमे तक आपरेशन जारी रहेगा कर दो